वीकिंड का वार में अब सल्मान खान ने फहमान से एक बड़ा सवाल पूछ लिया है सल्मान खान ने साफ साफ कहा कि फहमान ये बताएगा कि क्या वाकई में सुम्बुल अप्सेस्ट है या नहीं जाहिर सी बात है कि सल्मान का ये सवाल सुन कर ना सिरफ सुंबुल बलकि फाहमान के भी होशुडे हैं लेकिन ऐसा क्यों किया है सल्मान ने हम आपको बताएंगे टीवी धमाका पर लेकिन अगर आपने हमारे चानल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सबस्क्राइब कर लीजे आप जानते ही हैं कि फाहमान खान बतौर वाइल कार्ट बन कर घर के अंदर एंटर हुए है और ऐसे में फाहमान जो है घरवालों को ये लग रहा है कि वो सच में वाइल कार बन कर कुछ दिनों तक घर में रहेंगे लेकिन वो कुछ घंटों के लिए ही घर के अंदर एंटर हुए ऐसे में जब वीकेंड का वार में इस बात का मुद्दा बना की सुम्बुल अपसेस्ट है जब पेरेंट्स आये थे और ये सारे सवाल किये गए तो सलमान ने कहा कि देखिए सुम्बुल का एक और दोस्त घर के अंदर एंटर हुआ है जो सुम्बुल को दो साल से जानता है उसके आते साथ सुम्बुल ने उसे I love you कहा है उसका हाथ पकड़ कर घूम रही है उससे गले मिलती नजर आई है तो उसके बाद सलमान ने कहा कि चलिए हम फाहमान से पूछते हैं कि क्या उसे लगता है कि सुम्बुल शालीन को लेकर obsessed है जिस पर फाहमान एकदम दंग रह गए उसने ये बिल्कुल नहीं सोचा था कि ये सारे सवाल उससे पूछे जाएंगे तो अब एक बाद तो तैह है कि फाहमान अब करे तो क्या करे जिसके बाद फाहमान ने कहा कि सर मैं सिरफ इतना कहना चाहूंगा कि सुम्बुल ऐसी ही है मैं पहली बाद जब से उससे मिला वो ऐसी ही है उसके लिए लड़का हो या लड़की हो दोस दोस्त होता है लेकिन हमारी सोसाइटी में जेंडर को लेकर इतनी सारी चीजे कही जाती है अगर लड़की के साथ दोस्ती हो तो सही लड़के के साथ हो तो कोई रिष्टे का नाम देने की कोशिश की जाती है और मैं सुम्बुल को जानता हूँ सुम्बुल के मन में कुछ नहीं होता वो हमे घर के कुछ सदसे हैं जिनोंने इस रिष्टे को इस दोस्ती को गलत नाम देने की कोशिश की हाला कि फामान ये भी कहते हुए नजर आए कि पापा को ये बास जरूर लगी थी इसलिए पापा उसे समझाने आये थे क्योंकि पापा को ये मालूम है कि नैशनल टेलिविजन पर ऐसा देख कर लोग उसके बारे में ये बाते बनाएंगे मैं और पापा सुमबल को जानते हैं और हमें पता है कि सुमबल ऐसी ही है वो कोई अपसेस नहीं है तो आप फामान के इस जवाब पर क्या कहेंगे कमेंट करके जरूर बताएं